नमस्कार ट्रेनीज, मैं अनुराग सक्सेना आप सभी लोगों का हार्दिक स्वागत एवं अभिनंदन करता हूं इंस्ट्रक्टर कम्युनिटी चैनल पे। तो ट्रेनीज, आज की जो वीडियो है ये है semester third module one, chapter का नाम है ASSEMBLY FITTER 2ND YEAR के बच्चों के लिए। अ, तो आज के जो क्वेश्चन आपको मिलेंगे इस वीडियो में ये रहेंगे क्वेश्चन नंबर 101 से 125 तक। तो बिना किसी देरी के क्वेश्चन शुरू करते हैं क्वेश्चन नंबर 101 से। इससे पहले के क्वेश्चन जो है हम अपनी पहली वीडियोस में डिस्कस कर चुके हैं, जिन्हें आप हमारी जो खास प्लेलिस्ट है dedicated to ITI fitter 2nd year trade theory, उसको आप विजिट कर सकते हैं, ठीक है। और क्वेश्चन और SEMESTER 4 भी हम पहले से ही इस सीरीज में अपलोड कर चुके हैं। तो चलिए बिना देरी के शुरू करते हैं क्वेश्चन नंबर 101 से। तो देखिए पहले क्वेश्चन में कहता है what is lead of multi star thread. Multi star thread की लीड क्या होती है? तो ऑप्शंस आपके सामने है, pitch into number of starts, option B कहता है lead into number of starts, option C कहता है pitch into major diameter, option D कहता है पिच इनटू माइनर डायमीटर। सब कुछ बकवास है, कॉन्सेप्ट्स पे ध्यान दीजिए, इस तरह से पढ़िए कि आप एक क्वेश्चन में ही सारे कॉन्सेप्ट क्लियर कर पाएं, जिससे आप एग्जाम में भी अच्छा करें और आपका इंटरव्यू भी अच्छा होगा, ठीक है। तो देखिए बेसिकली हमारे पास जब हम थ्रेड्स का चैप्टर पढ़ते हैं, ईडी में भी है आपका और थ्योरी में भी है, तो आपके सामने कॉन्सेप्ट आता है मल्टी स्टार थ्रेड का। तो सबसे पहले आपको पता होना चाहिए कि सिंगल स्टार थ्रेड क्या होते हैं और मल्टीपल स्टार थ्रेड क्या होते हैं। देखिए ये जो मैंने आपके सामने फोटो ली है ये मल्टीपल स्टार थ्रेड की है, ठीक है। इसके सामने अगर आप गौर करेंगे, ये देखिए जो थ्रेड है ये कई सारे स्टार्ट है इसके, 1 2 3 4 5 6, इस तरह से अलग-अलग पॉइंट से जो थ्रेड्स हमारे स्टार्ट हो रहे हैं। देखिए यहाँ से एक पॉइंट ये है, एक पॉइंट ये है, एक पॉइंट ये है। मगर जो हमारे सिंगल स्टार थ्रेड होता है उसमें क्या होता है, एक ही थ्रेड होता है, वही ऐसे करके पूरे में राउंड लेगा, इस तरह से आएगा, ठीक है। उसके इतने सारे स्टार्टिंग आपको नहीं मिलेगी, तो वो सिंगल स्टार थ्रेड होता है। तो इस बेस पे कि हमारा जो ओरिजिन है थ्रेड्स का वो कितने पॉइंट से हो रहा है, थ्रेड्स को हम single star, double star, triple star या मल्टीपल स्टार्ट में उसको, उसको, उसको आप क्या कह सकते हैं, उसको विभाजित करते हैं हम लोग, ठीक है। तो एक शॉर्ट वीडियो आपके लिए मैंने इसके लिए बना के रखी है सिंगल स्टार थ्रेड की, तो ये आप देखें।
तो शुरू हो रहा है। अब मेरे अंगूठे, ये देखिए ट्रेनीज, अभी मैंने एक बॉटल आपके सामने ली है। इस बॉटल में क्या है, सिंगल स्टार थ्रेड कटे हुए हैं, ठीक है। ये हमको कैसे पता चलता है कि सिंगल स्टार थ्रेड है? ये देखिए इसमें एक ये थ्रेड है, ठीक है, ये यहाँ से शुरू हो रहा है। आप मेरे अंगूठे को फॉलो करते हुए चलिए आप, ये देखिए यही थ्रेड है, यही थ्रेड आपको पूरी जो हमारी बॉटल की प्रोफाइल है इसमें आपको मिलेगा। ये देखिए सेम थ्रेड है, बीच में से कहीं कट नहीं है, यही पूरा का पूरा घुमा हुआ है। ये देखिए सेम थ्रेड है, मेरे अंगूठे को फॉलो करते रहिए। और इस तरह से देखिए ये अंत में जाके अभी सेकंड लेवल में आ गया मेरा अंगूठा। अब अगर हम इसको ऐसे फॉलो करते रहेंगे तो यहाँ पे जाके हमारा देखिए खत्म भी हो गया, ठीक है। तो ये है हमारा सिंगल स्टार थ्रेड का एग्जाम्पल। इस तरह के और भी एग्जाम्पल आप अपने घर की बॉटल्स में, पेन्स में देख सकते हैं और इजीली समझ सकते हैं कि।
ठीक है टेनिस तो ये हमारा सिंगल स्टार थ्रेड है। आपके घर की जो बॉटल्स होते हैं जनरली उसमें भी कई बॉटल्स में सिंगल स्टार थ्रेड और कई बॉटल्स में मल्टी स्टार थ्रेड्स आपको दिए रहते हैं। इसमें जो सबसे महत्वपूर्ण कॉन्सेप्ट रहता है वो दो रहता है, एक रहता है पिच और एक रहता है लीड। तो देखिए पिच क्या होता है, सबसे पहले पिच आपको समझना होगा। जैसे मैं बॉटल का एग्जाम्पल इसलिए ले रहा हूँ क्योंकि बॉटल्स जनरली ऐसी चीज़ है जब सबने उनका यूज़ किया है, सबने देखा है। ठीक है, तो पिच क्या है, ध्यान से देखिए, जो इस पॉइंट से लेके इस पॉइंट की दूरी है ना, ये ये हो गई हमारी पिच। इस दूरी को हम पिच बोलेंगे, चाहे यहाँ से यहाँ तक की दूरी बोल लें या फिर यहाँ से यहाँ तक की दूरी बोल लें, ये हमारी पिच होती है। ठीक है, और एक कॉन्सेप्ट आता है आपका लीड का। लीड का मतलब होता है कि अगर आपने इसके अंदर बोतल का बोतल का ढक्कन आपने इसके ऊपर लगाया, जब आप बोतल के ढक्कन को एक राउंड देंगे तो आपका बोतल का ढक्कन कितना नीचे आएगा, ठीक है, कितना नीचे है कितना ऊपर जाएगा एक राउंड देने में। होता है ना, हम बोतल का ढक्कन तो राउंड राउंड घुमाते हैं, मगर बोतल का ढक्कन जाता कैसे है, ऊपर या नीचे जाता है। तो जब आपने बोतल के ढक्कन को एक राउंड दिया तो वो कितना नीचे आया, ठीक है, अगर आप जब बोतल को बंद कर रहे हैं या फिर कितना ऊपर आया एक राउंड देने में जब आप बोतल खोल दें तो उसको हम बोलते हैं लीड। तो ये जो बेसिकली हमारा पूरा थ्रेड का कनेक्शन है, multiple start, single start, double start, ये सब इसलिए बनाया गया है कि हम उसकी लीड चेंज कर सकें। अब जैसे जो सिंगल स्टार्ट हमारे जो थ्रेड होते हैं, जैसे जब आपने, अगर आपने कोई सिंगल स्टार्ट थ्रेड की बोतल ली है, जैसे ये आपके सामने है, तो जब आप इसको एक राउंड देंगे इस तरह से इसके ढक्कन को, तो ये सिर्फ इतनी डिस्टेंस नीचे जाएगी, ठीक है, ये अपने केवल पिच के बराबर जाएगी। तो लीड होता है इसमें पिच के बराबर होता है। अगर यही चीज आपकी डबल स्टार्ट क्या होता तो डबल स्टार्ट हमारी क्या होती है, पिच का दो गुना नीचे आती है, ठीक है। और अगर यही बोतल हमारी ट्रिपल स्टार्ट की होती तो एक राउंड देने पे ये तीन गुना पिच नीचे आती, मतलब बोतल जल्दी बंद होती, ठीक है। इसी तरह से फोर्थ स्टार्ट होगा तो एल बराबर फोर इंटू पी हो जाएगा। तो एक तरह से इसका फॉर्मूला बन जाता है कि जो हमारे मल्टीपल स्टार्ट हेड होते हैं उनकी जो लीड होती है वो pitch into number of starts होती है। नंबर ऑफ स्टार्ट से यहाँ पे मतलब होता है कि आपकी सिंगल स्टार्ट है, डबल स्टार्ट है, डबल स्टार्ट है तो टू, ट्रिपल स्टार्ट है तो थ्री। ये कॉन्सेप्ट मैंने आपको इसलिए डिटेल में बताया क्योंकि इंटरव्यूज वगैरह में बहुत पूछते हैं और ITI में भी बहुत बार क्वेश्चन पूछा गया है, ठीक है। तो I hope आपका ये कॉन्सेप्ट कुछ क्लियर हुआ होगा यहाँ से थ्रेड्स का, ठीक। तो आपसे फॉर्मूला पूछा गया what is lead of multiple start heads, कि मल्टीपल स्टार्ट हेड्स में लीड क्या होती है, कि मतलब अगर आप एक राउंड देंगे तो कितना नीचे या कितना ऊपर या कितना आगे पीछे जाएगा एक राउंड में। तो मैंने अभी आपको इसका फॉर्मूला बताया, pitch into number of starts. अगले क्वेश्चन में आपको एक स्क्रू दिखाया गया है, अगले क्वेश्चन में आपको एक स्क्रू दिखाया गया है और आपसे पूछा इसका नाम क्या है। तो ये स्क्रू जनरली आपने छोटे छोटे से स्क्रू देखे होंगे। ये जनरली जो आपका पंखा होता है ना, जैसे ये पंखे की रॉड आपकी आई है, इसके ऊपर जो यहाँ पे ढक्कन लगा रहता है, ठीक है, तो इसमें इसमें भी जो स्क्रू होता है आपका ना, जैसे लिंटर है आपका यहाँ पे, ये पंखे की रॉड है, यहाँ पे आपका पंखा लगा है, तो यहाँ पे भी जो आपका ये फिक्स करने के लिए होता है ना इसमें, ये जनरली यही वाला स्क्रू रहता है, आप गौर से देखिएगा, तो उसको हम बोलते हैं ग्रब स्क्रू। तो ये ग्रब स्क्रू का उदाहरण है, ठीक है, तो ग्रब स्क्रू का फिगर है। अगले क्वेश्चन में कहता है what is the name of the nut. आपको नट दिखाई है और आपको पहचानना है कौन सी नट है। तो ये है हमारी कैसल नट, ठीक है। इस तरह से देखिए इसमें कैसल टाइप का बना हुआ है, तो इसको आप याद रखेंगे, ये है हमारी कैसल नट। कई बच्चे कैसल नट और स्लॉटेड नट में बहुत कंफ्यूज होते हैं क्योंकि दोनों का फिगर ऑलमोस्ट सेम ही होता है, तो आप कंफ्यूज ना हो, ठीक है। ये हमारी कैसल नट है और ये हमारी स्लॉटेड नट है। स्लॉटेड नट में बेसिकली क्या है, जो आपने जनरली नट देखी होगी आज तक, जनरली हेक्सागोनल नट बहुत कॉमन होती है, ठीक है। नट का मतलब ही मतलब बहुत कॉमनली सबसे ज्यादा हमको हेक्सागोनल नट ही देखती है। तो अगर हमने हेक्सागोनल नट में सीधे इस तरह से स्लॉट्स काट दिए हैं तो उसको हम बोलते हैं स्लॉटेड नट, ठीक। मगर अगर हमने स्लॉटेड, अ, सीधे ना काट के एक ऊपर उसके इस तरह से कैसल टाइप का बनाया है, जैसे किला बोलते हैं ना, कैसल, कैसल का मतलब हिंदी में होता है किला, इस तरह से हमने एक ऊपर इसके लगा के फिर उसमें स्लॉट्स काटते हैं, तब इसको बोल देते हैं कैसल नट, ठीक है। तो I hope आप इसमें कंफ्यूज नहीं होंगे अब। तो ये हमारी कैसल नट का डायग्राम है। अगले क्वेश्चन में आपको फिर से नट दिया, आपको डायग्राम का नाम बताना है, तो उसको आप याद करेंगे, ठीक है। ये है आपका हेक्सागोनल वेल्ड नट, इसको अच्छे से याद रखें, ये है हेक्सागोनल वेल्ड नट का डायग्राम। अगले क्वेश्चन में आपसे टूल का नाम पूछा है, तो ये भी आपको याद रखना है, ये है आपका हुक स्पैनर, ठीक है। यहाँ पे आपको हुक टाइप का दिख रहा है, ठीक। ये केवल इस तरह की नट्स में उपयोग होता है, ये हमारा हुक स्पैनर। अगले क्वेश्चन में आपसे फिर से स्क्रू का नाम पूछा है, ठीक है, ठीक। तो क्वेश्चन में कहता है what is the type of screw, तो ये हमारा hexagonal socket head cap screw, ठीक है। इसका अगर आप हेड देखेंगे तो यहाँ पे आपको हेक्सागन दिखेगा, हेक्सागन मतलब षटभुज, तो गिनिए एक दो तीन चार पांच छह साइडें हैं, इसलिए इसका नाम क्या हो गया, hexagonal socket head cap screw. अगले, अगले क्वेश्चन में कहता है what is the file that is rectangular in section and parallel in width with one safe edge. वह फाइल क्या है जो एक सेफ एज के साथ चौड़ाई में आयताकार और चौड़ाई में समानांतर होती है, तो ये होती है हमारी पिलर फाइल, ठीक है। ये पिलर फाइल होती है, ये रिपीट क्वेश्चन है, इससे रिलेटेड एक क्वेश्चन पहले ही पूछा जा चुका है। तो पिलर फाइल कैसी होती है आपको दिखा देते हैं, ठीक है। ये देखिए पिलर फाइल है, इसका क्या होता है, एक एज हमारा सेफ एज होता है और ये देखिए एकदम आयताकार सेक्शन की है, ठीक है। तो आप इसको याद रखें, यह है पिलर फाइल, इसका आंसर। तो रिपीट कर रहा हूं क्वेश्चन, वह फाइल क्या है जो एक सेफ एज के साथ चौड़ाई में आयताकार और चौड़ाई में समानांतर होती है, तो उसको हम बोलते हैं पिलर फाइल। अगले क्वेश्चन में कहता है which file has double cut on faces and single cut at edges. किस फाइल में फेस पर डबल कट और किनारों पर सिंगल कट होगा। तो ये होती है हमारी वार्डिंग फ़ाइल, ठीक है, इसको याद रखें, वार्डिंग फ़ाइल। अगले क्वेश्चन में आपसे फ़ाइल का नाम पूछा है, ठीक, तो ये आप याद करेंगे, ये है हमारी स्विस पैटर्न फ़ाइल। कई सारे क्वेश्चन इसमें आपको सीधे याद करने पड़ेंगे, ये हमारी स्विस पैटर्न फ़ाइल है। अगले क्वेश्चन में पूछा है आपसे what is the name of gauge, ठीक है, ये क्वेश्चन बहुत बार रिपीट हुआ है, सबसे ज्यादा इसमें जो गेज दिखा है मेरे को रिंग गेज से ही क्वेश्चन दिखे हैं, ठीक है। तो सीधे सीधे आपको ये अंगूठी जैसा दिख रहा है, तो ये रिंग गेज है हमारा, इसके अंदर आपको चूड़ियाँ बनी हुई दिख रही हैं, तो ये हो गया हमारा थ्रेड रिंग गेज। अगले क्वेश्चन में बोलता है what is the name of gauge, आपके सामने फिगर है, आपको पहचानना है कि इस गेज का नाम क्या है, तो सीधे सीधे इसको याद करेंगे आप, यह है स्नैप गेज का डायग्राम, ठीक है, इसको स्नैप गेज कहते हैं। अगले क्वेश्चन में बोलता है what is the use of drill gauge, drill gauge का उपयोग क्या है। तो सबसे पहले मैं आपको ड्रिल गेज दिखाऊँगा, फिर हम इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट करेंगे, ठीक है। ये देखिए, ये हमारा ड्रिल गेज का फिगर है, ठीक। अब आपको बताना है इस ड्रिल गेज का यूज क्या होता है। तो देखिए, अब आप ये क्वेश्चन को सीधे कर सकते हैं। देखिए, तो ऑप्शन पहला कहता है ड्रिल के व्यास की जाँच करना, ऑप्शन बी कहता है ड्रिल की लंबाई की जाँच करना, ऑप्शन सी ड्रिल के कटिंग एंगल की जाँच करना, ऑप्शन डी लिप्स की लंबाई की जाँच करना। तो फिगर देख के आप खुद ही आइडेंटिफाई कर सकते हैं कि ड्रिल का क्या नाप सकता है। सीधे सीधे इसमें हम क्या करते हैं, ड्रिल को डालते हैं और उसका डायमीटर इससे चेक करते हैं, ठीक है। तो option A is the right answer. जो हमारा ड्रिल गेज होता है ये ड्रिल के व्यास की जाँच करता है, check the diameter of the drill. अगले क्वेश्चन में आपको एक्स पहचानना है क्या है, ये सही एक साइन बार है, इसको हमने पहले डिस्कस कर चुके हैं साइन बार को, ठीक है। तो जिस साइन बार की जो हमको एक क्वेश्चन आया था उस समय, उसमें पूछा था कि साइन बार की लेंथ हम कैसे स्पेसिफाई करते हैं। तो देखिए साइन बार की लेंथ इसे स्पेसिफाई कर रहा है, तो मैंने आपको उस समय बताया था कि रो एक रोलर के डिस्टेंस, सेंटर के डिस्टेंस से लेके दूसरे रोलर के सेंटर की डिस्टेंस जो होती है उसको हम लेंथ बोलते हैं साइन बार की, ठीक है। तो साइन बार की लेंथ को प्रदर्शित कर रहा है, तो length is the right answer. अगले क्वेश्चन में बोलता है what is marked as X, ये जो एक्स डिस्टेंस है ये क्या है, ठीक। तो ये हमारे यहाँ पे साइन बार है और यहाँ पे कई सारे स्लिप गेज लगा के हम इस तरह से इसका हाइट बनाते हैं और नीचे हमारी सरफेस प्लेट लगी होती है। तो ये क्या बना रहा है हमारा, ये हाइट ऑफ स्लिप गेज को दिखा रहा है। तो 114 का आंसर ए हो गया। अगले क्वेश्चन में आपसे गेज का नाम पूछा है, ये हमारा सेंटर गेज है, ठीक है, इसको याद रखेंगे आप, ये हमारा सेंटर गेज है। ये जो हमारे थ्रेड्स वगैरह होते हैं उनके एंगल्स वगैरह से हम चेक करते हैं, लेथ मशीन में बहुत काम आता है, इसको हम बोलते हैं सेंटर गेज। अगला क्वेश्चन फिर से फिगर वाला है, कई बच्चे फिगर वाले क्वेश्चन छोड़ देते हैं, मगर जो निमी है कम से कम 20% क्वेश्चन आपको फिगर वाले आपको देखने को मिलेंगे, इसलिए आप फिगर वाले क्वेश्चन ना छोड़ें, ठीक है। तो सीधे सीधे ये आपको, ये हमारा स्क्रू पिच गेज है, ठीक है, यह स्क्रू पिच गेज का डायग्राम है। यहाँ पे आपको स्क्रू थ्रेड दिख रहे होंगे कटे हुए, ठीक है। तो ये हमारा स्क्रू पिच गेज है, इससे हम जो थ्रेड्स होते हैं उनकी पिच नापते हैं, ठीक है। सीधे सीधे आपको इसमें थ्रेड का शेप कटा हुआ दिख रहा है, ठीक है, तो उससे आप याद कर सकते हैं हमारा स्क्रू पिच गेज है। अगला क्वेश्चन फिर से फिगर वाला है, आपको गेज का नाम बताना है, ठीक। तो देखिए ये जो हमारा स्नैप गेज है, जो भी इस तरह का फिगर होता है सारे स्नैप गेज के अंतर्गत आते हैं। स्नैप गेज में अब आप आगे देखेंगे इसमें क्या है, थ्रेड्स की प्रोफाइल टाइप की बनी हुई है, ठीक है। तो ये हमारा थ्रेड स्नैप गेज हो जाएगा। तो इस option D is the right answer, anvil type thread snap gauge, जिसको आप याद कर लें, यह है anvil type thread snap gauge. अगला क्वेश्चन देखिए, प्लग गेज का क्वेश्चन पीछे बहुत कम दिए हैं, मगर प्लग गेज भी आपका रिंग गेज के बराबर ही, मतलब बहुत इंपॉर्टेंट है प्लग गेज, तो इसको हम प्लग गेज बोलते हैं, ठीक है। डंबल की तरह दिखता है, बीच में आपका इस तरह से रहता है और एक साइड इसका गो साइड होती, एक, एक साइड इसकी गो साइड है और एक साइड इसकी नो गो साइड होती है, ठीक है। तो ये बेसिकली क्या करता है, होल्स के डायमीटर चेक करता है। ऐसा आपका कोई होल है तो उसमें हम इस तरह से इस प्लग गेज को डाल के चेक करते हैं उसका होल का डायमीटर। तो ये देखिए, अगर जो हमारी ये वाली साइड भी अगर इधर ही होती, इस तरह से आगे को होता है ये, तब हम इसको बोल देते हैं प्रोग्रेसिव प्लग गेज। अगर इसकी गो नो गो साइड एक ही साइड होती है, मगर जो अभी आपके सामने प्लग गेज है इसमें इसकी दो दोनों साइड है, अलग अलग साइड में आपको दिख रही हैं, तो इसलिए इसको बोलेंगे डबल एंडेड प्लग गेज, क्योंकि इसकी जो साइड्स हैं अलग अलग हैं। अगर दोनों सेम ही दी होती है, ऐसे एक प्लग गेज है आपका, यहीं पे आपका एक बना है और एक आपके यहाँ बना है, तो उसको हम बोल देंगे प्रोग्रेसिव प्लग गेज। अगले क्वेश्चन में बोलता है what is marked as X, ठीक है, आपको पहचानना है। ये देखिए, ये हमारा प्रोग्रेसिव प्लग गेज का डायग्राम इसमें आ गया है। आपको इसमें ये पहचानना है कि इसमें ये जो आपको एक्स मार्क किया है आपका गो एंडेड प्लग गेज है कि no no go plug plug gauge है। तो आप कैसे आइडेंटिफाई करेंगे, जो भी हमारे लंबा वाला होता है वो हमेशा गो होता है। इस तरह से आप इसको याद रखें, जो हमारा लंबा वाला, दोनों में जब आप गौर करेंगे तो एक लंबा होता है और एक छोटा होता है, तो जो भी आपको लंबा दिखेगा वो होता है हमारा गो, गो प्लग गेज, वो होल के अंदर चले जाना चाहिए। और जो आपको शॉर्ट दिखेगा ये होता है नो गो। तो इसमें हमसे लंबा वाला पूछा है तो ये हो जाएगा हमारा double ended plug gauge go, ठीक है। 119 का बाई बी आंसर है इसका, प्रोग्रेसिव प्लग गेज गो। अगले क्वेश्चन में आपसे पूछा है what is the gauge, ठीक है, सीधे सीधे हमको दिख रहा है प्लग गेज है, ठीक। प्लग गेज के आगे यहाँ पे टेपर में ये नाप रहा है तो ये हो जाएगा टेपर प्लग गेज। अगले क्वेश्चन में आपसे आपको एक रिंग गेज दिखा है और आपसे पूछा है कि दो रिंग गेज दिखाए सॉरी आपको, और आपसे पूछा है कि याला रिंग गेज का नाम क्या है, ठीक है। तो ऑप्शन है आपके thread ring gauge go, thread ring gauge no go, ring gauge, thread pitch gauge. तो आप इसको कैसे याद रखेंगे, ठीक है, इसको याद करने का तरीका ये है, जो हमारा गो रिंग गेज होता है वो आपको ऐसे सिंपल सीधे सीधे मिलेगा, और जो नो गो गेज होता है उसमें इस तरह से आपको ग्रूव मिलता है। ठीक है, जिसमें यहाँ पे आपको इस तरह से ग्रूव दिखेगा, जैसे यहाँ पे इसमें ग्रूव दिख रहा है बीच में, तो वो नो गो होता है। इसको याद करने का तरीका यही होता है। और जो हमारा गो गेज होता है वो सीधे एकदम सपाट आपको दिखेगा, बीच में कोई ग्रूव नहीं दिखेगा आपको, जिसमें ग्रूव दिखेगा वो होगा हमारा नो गो। तो उसका आंसर है option B, thread ring gauge no go. अगले क्वेश्चन में पूछता है what is the name of gauge. ठीक है, सीधे सीधे आपको दिख रहा है प्लग गेज है। प्लग गेज में क्या है, इधर से आपके थ्रेड बने हुए हैं, तो ये हो गया हमारा थ्रेड प्लग गेज। अगला क्वेश्चन है what is the quenching media used in heat treatment to obtain faster rate of cooling. शीतलन दर की तेजी से प्राप्त करने के लिए ऊष्मा उपचार में प्रयुक्त क्वेंचिंग मीडिया क्या है? तो अगर हमको हीट ट्रीटमेंट में बहुत जल्दी कोई जो हमारा कंपोनेंट है उसको कूल करना होता है तो उसको हम ब्राइन सोल्यूशन में डालते हैं। तो ब्राइन सोल्यूशन सबसे तेज हमको कूलिंग देता है। ठीक है, ऑयल वाटर कुछ नहीं देगा, ब्राइन सोल्यूशन। ब्राइन सोल्यूशन क्या होता है, अगर हम कोई सॉल्ट को पानी में मिला देते हैं तो उसको ब्राइन सोल्यूशन कहते हैं। जनरली ये कॉमन सॉल्ट NaCl होता है। ठीक है, जब इसको पानी में जो उसका सोल्यूशन होता है उसको हम बोलते हैं ब्राइन सोल्यूशन। अगले क्वेश्चन में आपको एक्स पॉइंट का नाम बताना है। तो ये हमारा, ठीक है, हीटिंग इक्विलिब्रियम डायग्राम है। ये जो हमारा एक्स पार्ट होता है इसको बोलते हैं लोअर क्रिटिकल टेम्परेचर। ठीक है, ये होता है लोअर क्रिटिकल टेम्परेचर। ये जो एक्स वाली आपको लाइन दिख रही है इसको हम बोलते हैं lower critical temperature. Last question है, इसमें कहता है what is the angle of elbows and bend that provide divergence. इससे पहले आपको एल्बोज और बैंड्स का एक बार मैं डायग्राम दिखा दूं। ये जो हमारे एल्बोज और बैंड है ये घर में बहुत कॉमनली यूज होते हैं। ठीक है, जैसे एल्बो है, आपने देखा होगा घरों में पाइप फिटिंग में बहुत लगे रहते हैं एल्बो, और ये होता है बैंड। तो आपसे पूछा इनका एंगल क्या होता है, तो एल्बो का एंगल आपको सीधे सीधे दिख रहा है, ये ऐसे करके आया और सीधे सीधे ऐसे मुड़ गया, तो ये 90 डिग्री का बनाता है। ठीक है, बाकी जो हमारे बैंड्स होते हैं ये अलग अलग उसमें आपको मिलते हैं, ये इनके अलग अलग एंगल्स में मिलते हैं, तो उसको ऐसे प्रेडिक्ट कर पाना मुश्किल होता है। मगर जो एल्बोज होते हैं इनका आप गौर करेंगे हमेशा 90 डिग्री का ही एंगल बनाते हैं, तो उसके बेसिस में हम क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। ठीक है, तो आपसे पूछा है एल्बो और बैंड का एंगल क्या होता है, तो एल्बो का आप सीधे सीधे देख लीजिए क्या होता है, 90 डिग्री होता है, और बैंड का इसमें 45 डिग्री दिया है, तो 90 एंड 45 degree is the right answer. तो ये थे आज के हमारे 25 क्वेश्चन। इसके आगे के जो 25 को और क्वेश्चन हैं हम अपनी आने वाली वीडियोस में सॉल्व करेंगे। अगर आपको आज की हमारी वीडियो पसंद आई हो तो हमारी वीडियो को लाइक करिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए। आज की हमारी वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।